माँ बहन की गालियां देना शुरू कर दे। मैं सारे स्क्रीनशॉट्स लूंगी ताकि आगे चलकर अगर जरूरत पड़े तो वो स्क्रीनशॉट्स मैं दिखा सकती हूँ कि एएसपी पार्टी को सपोर्ट करने वाले, मिस्टर रावण को सपोर्ट करने वाले कितनी अच्छी भाषा का ग्रो करने की बजाय आप बार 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 किसी ना किसी बहाने से आप और आपकी टीम बार बार BSP सपोर्टर्स या BSP काबिलियत को शो कीजिए, ना कि किसी की सिर्फ आलोचना करके या फिर आपकी टीम के द्वारा जो माँ बहन की गालियां देकर जो आप सोच रहे हैं कि आप अपनी पार्टी को मजबूत कर लेंगे, ये आपकी एक बहुत बड़ी गलत।
पार्टी को उपयोग आप अपनी पार्टी।
मैं आज का मैसेज डायरेक्ट मिस्टर रावण और उनकी टीम को देना चाहती हूँ। मैं उनसे कहना चाहती हूँ कि हमारे देश में, हमारे भारत देश में डेमोक्रेटिक सिस्टम है और इस डेमोक्रेटिक सिस्टम में हर इंसान को, देश के हर नागरिक को ये अधिकार है कि वो अपनी बात खुलकर पब्लिकली रख सकता है, वो अपनी टीम बना सकता है, अपनी तारीफ़ें कर सकता है, अपने आप को हाईलाइट कर सकता है और अपनी सेपरेट पार्टी भी बना सकता है, जैसे कि आप लोगों ने बना भी ली है। इससे किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आपका संवैधानिक अधिकार है, आपके जो मन में आए वो कीजिए। लेकिन यहाँ पर सवाल ये खड़ा होता है कि जितने तेजी से आप एक नेता बनकर उभर रहे हैं, वहाँ आपकी काबिलियत को लोग जरूर नोटिस करते हैं। लेकिन आज जो आपकी काबिलियत नोटिस हो रही है वो ये कि आपकी पार्टी में जो काम करने का एजेंडा है वो बस यही है कि आप BSP को आ, मतलब टारगेट करो, BSP सुप्रीमो को टारगेट करो या BSP सपोर्टर्स को टारगेट करो। मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि सिर्फ आपने एक BSP पार्टी को टारगेट करने के बेस पर ही अपनी सेपरेट पार्टी बनाई है, क्योंकि सभी ये जानते हैं कि आप BSP से एएसपी में मूव हुए हैं तो डेफिनेटली आप अपने बहुत बड़े ड्रीम को पूरा करने के लिए आप BSP से एएसपी में मूव हुए हैं। हालांकि मैंने पहले भी कहा है कि इससे किसी को भी कोई ऐतराज़ नहीं है कि आप क्यों BSP से एएसपी में मूव हुए और आपने क्यों सेपरेट पार्टी बनाई है। अच्छी बात है, आपने सेपरेट पार्टी बनाई है, आप उसमें काम कीजिए, लेकिन अपने काम पर ध्यान देने की बजाय, पार्टी को ग्रो करने की बजाय आप बार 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 किसी ना किसी बहाने से आप और आपकी टीम बार बार BSP सपोर्टर्स या BSP पार्टी को या BSP सुप्रीमो को जो टारगेट कर रहे हैं वो एक सही तरीका नहीं है किसी भी अच्छे लीडर्स के लिए या फिर किसी भी लॉन्ग टाइम चलने वाले लीडर के लिए। साथ ही मैं आपकी टीम की बात करूं और वो भी बहुत बड़ी बात मैं कहने जा रही हूं कि आप जरा अपनी टीम के काम करने के तरीके को ध्यान में रखिए कि फेसबुक पर अगर कोई भी आपके बारे में या आपके पार्टी के बारे में कुछ भी लिखता है तो आपकी टीम बहुत जल्दी से वहां पर माँ बहन की गालियों के साथ आ जाते हैं। क्या ये एक उभरते हुए नेता के लिए अच्छी बात है? क्या आप माँ बहन की गालियों और दूसरों की जो आलोचना करने के बेस पर ही अपनी पार्टी बना रहे हैं और इन्हीं चीज़ों के बेस पर ही क्या आप एक बहुत बड़े लीडर बनने या फिर कोई सीट हासिल करने का सपना देख रहे हैं? ये कहीं से भी तरीका अच्छा नहीं है और कोई भी इसको अच्छा नहीं बताएगा। अगर आपका कोई ड्रीम है, आपको सीएम बनना है, पीएम बनना है, तो बनिए, अपनी काबिलियत पर बनिए। आप कितने पढ़े लिखे हैं, आपके अंदर कितनी काबिलियत है जनता को अपने साथ लाने की, आपके अंदर कितनी ताकत है कि आप बहुत जल्दी पॉलिटिकल लेवल पर आप बहुत आगे जाते हैं, बहुत सारे नेताओं से आप आगे निकल जाते हैं। आप अपनी काबिलियत को शो कीजिए, ना कि किसी की सिर्फ आलोचना करके या फिर आपकी टीम के द्वारा जो माँ बहन की गालियाँ देकर जो आप सोच रहे हैं कि आप अपनी पार्टी को मजबूत कर लेंगे, ये आपकी एक बहुत बड़ी गलतफहमी है। साथ ही मैं एक बहुजन बेटी के बारे में भी बात करूंगी जिन्होंने हाल ही में BSP को छोड़कर आपकी पार्टी को ज्वाइन किया है और काफ़ी सालों से मैंने उनके बारे में सुना है कि काफ़ी अच्छे कैडर्स उन्होंने दिए हैं और उन्होंने BSP में बहुत अच्छा काम किया है और कल तक वो बहन जी के पूरी तरह से सपोर्ट में थी। बहन जी के अगेंस्ट में जाना वो उनका पर्सनल डिसीजन है, BSP को छोड़ना वो उनका पर्सनल डिसीजन है, लेकिन हैरानी इस बात की है कि जिस बेटी ने दिन रात कैडर्स किए हैं बहुजन समाज पार्टी के लिए, आज वो बेटी भी लगातार काम करने की जगह पर, आपकी पार्टी में आने के बाद काम करने की जगह पर सिर्फ BSP की आलोचना कर रही है और BSP सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती जी की आलोचना कर रही है। मुझे समझ नहीं आता है कि क्या सिर्फ आलोचना करने से क्या हम कोई इलेक्शन जीत सकते हैं, क्या हम सीएम पीएम बन सकते हैं? सिर्फ आलोचना करने भर से ही अगर हम सीएम पीएम बन सकते हैं या हम अपने आप को हाईलाइट कर सकते हैं तो फिर काम करने की ज़रूरत ही क्या है? किसी को भी काम करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो तरीके हैं, ये दो तीन चीज़ें मैंने आपको बताई है कि आप खुद सिर्फ आलोचना के दम पर आप कोई इलेक्शन फाइट करने की आ, करने का ड्रीम देख रहे हैं या आप सीएम बनने का जो ड्रीम देख रहे हैं, सिर्फ BSP के अगेंस्ट जाकर BSP को टारगेट कर कर वहीं आपकी टीम जिसमें कि माँ बहन की और पता नहीं कितनी गंदी गालियों का यूज़ आपकी टीम करती है। आपको अगर नहीं लग रहा है कि मैं सही बोल रही हूँ तो आप फेसबुक पर देख सकते हैं कि कितने अच्छी भाषा का उपयोग आपकी टीम करती है। और मैं भी इस वीडियो को देखने के बाद यहाँ पर भी आपकी टीम कूद पड़े और माँ बहन की गालियाँ देना शुरू कर दे। मैं सारे स्क्रीनशॉट्स लूंगी ताकि आगे चलकर अगर जरूरत पड़े तो वो स्क्रीनशॉट्स में दिखा सकती हूँ कि एएसपी पार्टी को सपोर्ट करने वाले, मिस्टर रावण को सपोर्ट करने वाले कितनी अच्छी भाषा का उपयोग करते हैं किसी को जवाब देते टाइम। क्या आपकी टीम के पास इतनी भी काबिलियत नहीं है कि वो किसी के सवालों के जवाब दे दे? आपका नाम आते ही वो माँ बहन की गालियां शुरू कर देते हैं। जब आपको किसी ने नहीं रोका कि आप BSP पार्टी को छोड़कर एएसपी क्यों बना रहे हैं, आपके मन में जो आ रहा है आप वो कर रहे हैं, तो क्या अधिकार है आपकी टीम को कि वो दूसरों को माँ बहन की गालियों से संबोधित करते हैं? और वहीं पर जो लोग आपकी पार्टी में ज्वाइन कर रहे हैं उनसे किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो ज्वाइन करें, आपकी पार्टी को मजबूत करें, आपको सीएम पीएम बनाएं, किसी को कोई परहेज नहीं है, लेकिन अपने काम के दम पर। अगर सही मायने में उन्होंने कभी बहुत अच्छे कैडर्स किए हैं और उनके अंदर काबिलियत है कि आपकी पार्टी में वो अपने आप को स्टैब्लिश कर सकती हैं, तो अपने काम के दम पर वो आप अपने आप को आपकी पार्टी में स्टैब्लिश करें, ना कि किसी की बुराई कर कर। किसी की बुराई करके, सिर्फ किसी की बुराई करके आप कभी भी सक्सेस नहीं हो सकते हैं। आप अपने काम को भी तो शो कीजिए कि आप क्या काम करते हैं। कई सारी चीज़ें हैं जो लोग अक्सर फेसबुक पर लिखते हैं, सोशल मीडिया पर लिखते हैं, आपको उन बातों पर ध्यान देने की ज़रूरत है और आपके अंदर जो कमियां हैं उनको दूर करने की ज़रूरत है, तभी आप ग्रो कर पाएंगे और तभी आप पॉलिटिकल लेवल पर कुछ हासिल कर पाएंगे। अदरवाइज ये सिर्फ आलोचना करने का जो खेल आप और आपकी टीम खेल रही है, ये बिल्कुल ही वाहियात चीज़ है, जिसके लिए मैं एक भारत के नागरिक होने के नाते और आपके एक शुभ चिंतक होने के नाते आपसे कहना चाहूँगी कि आप इन चीज़ों पर गौर फरमाइए, अपनी टीम से बात कीजिए कि वो अपनी सही भाषा का इस्तेमाल करें और BSP या BSP सुप्रीमो और BSP सपोर्टर्स को टारगेट करने की बजाय अपने काम पर फोकस करें, बेहतर रिजल्ट आएंगे।
अपना चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल NBNEWS 24x7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं।